नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
सीएम हेमंत बोले 21 से 50 वर्ष की महिलाओं को मिलेगी आर्थिक मदद। झारखंड के cm Hemant Soren ने कहा है कि राज्य की महिलाओं को सशक्त करने को लेकर जल्द ही एक नई कल्याणकारी योजना शुरू की जाएगी। इसके तहत 21 से 50 वर्ष तक की महिलाओं को सरकार आर्थिक मदद करेगी। उन्होंने कहा है कि विधि व्यवस्था बनाए रखना उनकी सर्वोच्च प्राथमिकता है। अपराधियों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई करने का निर्देश दिया है। उन्होंने नियुक्ति प्रक्रिया जल्द से जल्द पूरी करने को कहा है। वे मुख्यमंत्री आवासीय कार्यालय में बुधवार को सीनियर अफसरों के साथ उच्च स्तरीय बैठक कर रहे थे। बता दें, मुख्यमंत्री Hemant Soren ने कहा है कि राज्य सरकार कई नई कल्याणकारी योजनाएं शुरू करने जा रही है। इसमें इक्कीस से पचास वर्ष तक की महिलाओं को आर्थिक सहायता देने की एक महत्वपूर्ण योजना शामिल है। उन्होंने कहा है कि इस योजना को शुरू करने तथा लाभुकों के चयन की सभी प्रक्रियाएं अविलंब पूरी करें ताकि इस राज्य की महिलाओं को सशक्त करने की दिशा में एक कदम और आगे बढ़ सके। उन्होंने अधिकारियों से कहा है कि सरकार की कल्याणकारी योजनाओं का लाभ समाज के अंतिम पंक्ति के व्यक्ति तक पहुंचाने के लिए मिशन मोड में काम करे। इन कल्याणकारी योजनाओं का परिणाम दिखना चाहिए। हमारी सरकार की योजनाएं यहाँ की जनता को आगे बढ़ाने के साथ राज्य के विकास को गति देने के लिए है। मुहर्रम जुलूस के दौरान धनबाद हजारीबाग में झड़प, दरोगा समेत बत्तीस जख्मी। मुहर्रम जुलूस के दौरान बुधवार को हजारीबाग के बड़का गांव, धनबाद, झरिया और गिरिडीह में झड़प और पत्थरबाजी में करीब ढाई दर्जन से अधिक लोग घायल हो गए हैं। कई पुलिसकर्मियों के भी घायल होने की सूचना है। प्रभावित जगह पर अफसर कैंप कर रहे हैं। बता दें, हजारीबाग के बड़का गांव नया टांड गांव में जुलूस के दौरान आपत्तिजनक गाना बजाए जाने पर झड़प हुई है। इस दौरान पथराव में बड़का गांव के उप प्रमुख वचनदेव कुमार के वाहन का शीशा टूट गया है। वहीं पथराव में दरोगा और एक पुलिस जवान समेत दर्जन भर लोग जख्मी हो गए। हजारीबाग के एसपी अरविंद कुमार सिंह ने कहा है कि बड़का गांव में स्थिति नियंत्रण में है, प्रशासन पूरी तरह मुस्तैद है। वहीं धनबाद के पंडरापाला में बुधवार की रात जुलूस मार्ग को लेकर हुए विवाद के बाद पत्थरबाजी हो गई है। त्योहार के दौरान सुरक्षा का करे पुख्ता इंतजाम Hemant Soren. मुख्यमंत्री Hemant Soren ने बुधवार को अपने आवासीय कार्यालय में राज्य से जुड़े महत्वपूर्ण विषयों, विधि व्यवस्था, नई कल्याणकारी योजनाओं के क्रियान्वयन को लेकर समीक्षा करते हुए पदाधिकारियों को कई अहम निर्देश दिए। उन्होंने स्पष्ट निर्देश दिया है कि राज्य में हर हाल में विधि व्यवस्था बनी रहनी चाहिए। मुख्यमंत्री ने आगामी त्योहारों के दौरान सुरक्षा व्यवस्था पुख्ता रखने का निर्देश दिया और कहा है कि अशांति फैलाने की साजिश रचने की कोशिश करने वाले असामाजिक तत्वों की निगरानी की व्यवस्था करें। सीएम ने कहा है कि राज्य में विधि व्यवस्था बनाए रखना सरकार की सर्वोच्च प्राथमिकता है। पूरे राज्य में भय मुक्त वातावरण बना रहे, इसके लिए अपराध और अपराधियों पर नियंत्रण के लिए सभी ठोस कदम उठाएं।
200 लोगों को ठगने वाला साइबर अपराधी गिरफ्तार। क्रिप्टो करेंसी में निवेश के नाम पर झारखंड के 200 से अधिक लोगों से करीब 5 करोड़ की साइबर ठगी के आरोपी अमित जायसवाल को सीआईडी ने बुधवार को दिल्ली से गिरफ्तार किया है। पता चला है कि शशि कुमार सिंह उर्फ विक्की नाम का युवक गोल्ड ब्रांड में निवेश का साझा देता था। बाद में उसने क्रिप्टो में निवेश के लिए इन्फ्लुएंस बता अमित का इस्तेमाल किया। ओरेपे नाम की वेबसाइट के जरिए क्रिप्टो में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी का इस्तेमाल कर निवेश की गई राशि के अनुरूप प्रतिदिन 0.6 से लेकर 1.2 तक लाभ कराते हुए 300 तक निवेश पर रिटर्न का आश्वासन दिया। इस झांसे में लोग काफ़ी मात्रा में निवेश करने लगे और ठगे गए। विजय संकल्प में भाजपा की हुंकार, झारखंड को बचाने का चुनाव शिवराज। केंद्रीय कृषि मंत्री व झारखंड चुनाव प्रभारी शिवराज सिंह चौहान ने बुधवार को हटिया विधानसभा क्षेत्र में अभिनंदन सह विजय संकल्प सभा को संबोधित करते हुए कहा है कि आगामी विधानसभा चुनाव झारखंड को बचाने का चुनाव है। बूथ स्तर के कार्यकर्ताओं को विधानसभा में जीत का संकल्प दिलाते हुए उन्होंने कहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने यहाँ करोड़ों रुपए भेजे, जिससे घर घर पीने का पानी नल से मिले, पर यहाँ नहीं मिला। हेमंत सोरेन की सरकार पानी का पैसा भी पी गई। राज्य की खनिज के साथ यहाँ की सरकार केंद्र का भेजा पैसा भी खा गई। उन्होंने झारखंड को तबाह और बर्बाद कर दिया। काम शुरू नहीं करने वाले ठेकेदार काली सूची में डाले जाएंगे इरफान अंसारी। ग्रामीण कार्य विभाग में काम शुरू नहीं करने वाले ठेकेदार डिबार किए जाएंगे, साथ ही उन्हें ब्लैक लिस्ट किया जाएगा ताकि भविष्य में उन्हें काम नहीं मिल सके। ग्रामीण विकास मंत्री डॉक्टर इरफान अंसारी ने विभागीय सचिव को कार्रवाई का निर्देश दिया है। उन्होंने पीत पत्र के माध्यम से जानकारी मांगी है कि राज्य में विगत वर्षों में जितनी योजनाएं चलाई जा रही है उसकी जिलावार और पत्थरवार रिपोर्ट दी जाए। साथ ही निर्देश दिया है कि लेटर ऑफ एक्सीलेंस मिलने के बाद भी अभी तक उस पर काम शुरू क्यों नहीं हुआ, इसका कारण के साथ लिस्ट दी जाए। जिन संवेदकों ने अब तक काम शुरू नहीं किया है उन्हें डिबार और काली सूची में डालने की कार्रवाई की जाए। कार्रवाई की सूचना अगले दो दिनों में दी जाए। झारखंड में तीन दिन होगी झमाझम बारिश। बंगाल की खाड़ी में होने वाले परिवर्तन के बाद झारखंड में 22 जुलाई से बारिश के आसार हैं। खाड़ी में निम्न दबाव के बनने की प्रक्रिया 19 जुलाई तक पूरी होते ही बंगाल और उड़ीसा के तटीय इलाकों के साथ साथ रांची समेत पूरे राज्य में जमकर बारिश होगी। मौसम विभाग के अनुसार इस निम्न दबाव का असर 24 जुलाई पूरे राज्य में रहेगा। वहीं राज्य में पिछले 24 घंटे के दौरान मानसून कमजोर रहा है। पूर्वी सिंहभूम के धालभूमगढ़ में उनतीस पॉइंट छः मिलीमीटर बारिश हुई। वहीं गिरिडीह में छब्बीस पॉइंट छः और रामगढ़ में बारह पॉइंट दो, धनबाद में दस पॉइंट जीरो मिलीमीटर बारिश दर्ज की गई। मौसम के प्रवेश के बाद से अभी तक रांची समेत राज्य में अच्छी बारिश नहीं हुई है। रांची में पिछले 24 घंटे में तीन पॉइंट चार मिलीमीटर बारिश हुई है। वहीं रांची में इक्कीस जून से लेकर अब तक एक सौ सतासी पॉइंट दो मिलीमीटर बारिश हुई है।
डोरांडा कॉलेज में बनेगा राज्य का पहला baby care room. Doranda college प्रशासन ने अपनी महिला कर्मियों की पेशागत जिम्मेदारियों को देखते हुए उनके बच्चों के लिए कॉलेज में ही शिशु देखभाल कक्षा बनाने का निर्णय लिया है। डोरांडा कॉलेज में कार्यरत लगभग 60 प्रतिशत महिला कर्मियों की उम्र 35 वर्ष से कम है। ऐसे में पति पत्नी दोनों के कामकाजी होने के कारण छोटे बच्चों की देखभाल के लिए अक्सर महिला कर्मियों को छुट्टी लेने की आवश्यकता पड़ जाती है या कार्य अवधि में बच्चों को देखने के लिए कार्यस्थल से निकलना पड़ता है। इससे उनकी कार्यकुशलता और कार्यस्थली जिम्मेदारी दोनों ही प्रभावित होती है। महिला कर्मियों को शिशु देखभाल कक्ष की सुविधा देने वाला डोरांडा कॉलेज राज्य का पहला संस्थान बनने जा रहा है। Jharkhand में व्यावसायिक कोर्स के विद्यार्थियों की हर माह होगी आकलन परीक्षा। Jharkhand के सरकारी स्कूलों में चलने वाले व्यावसायिक विषय में छात्र छात्राओं का हर महीने मूल्यांकन होगा। यह मूल्यांकन स्कूलों में ऑनलाइन होगा। हर महीने के तीसरे बुधवार को मूल्यांकन की प्रक्रिया होगी। अवकाश होने की स्थिति में एक दिन पहले या बाद में परीक्षा ली जाएगी। स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग ने इसकी तैयारी पूरी कर ली है। 18 अगस्त से यह प्रक्रिया शुरू की जाएगी। बता दें, Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद के राज्य परियोजना निदेशक आदित्य रंजन ने कहा है कि राज्य के 446 स्कूल जहां व्यावसायिक शिक्षा की पढ़ाई होती है, वहां छात्र छात्राओं के सीखने व ज्ञान प्राप्ति के लिए सतत मूल्यांकन किया जाना आवश्यक है। हर महीने तीसरे बुधवार को आकलन परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। मानदेय बढ़ोतरी पर बीआरपी, सीआरपी और पारा शिक्षक आमने सामने। Jharkhand के प्रखंड साधन सेवी, संकुल साधन सेवी के मानदेय बढ़ोतरी के बाद बीआरपी, सीआरपी और पारा शिक्षक आमने सामने आ गए हैं। शिक्षा विभाग की ओर से जारी नियम के कई बिंदुओं का पारा शिक्षकों ने विरोध किया है। संजय दुबे शकील ने कहा है कि संकुल साधन सेवी पारा शिक्षकों को मॉनिटर करते हैं, इसलिए किसी भी श्रेणी के संकुल साधन सेवी का मानदेय किसी भी श्रेणी के पारा शिक्षकों से अधिक होगा। इस प्रावधान का आशय यह है कि एक अप्रशिक्षित संकुल साधन सेवी का मानदेय छः से आठ कोटि के एक प्रशिक्षित और टेट सफल पारा शिक्षक से सदैव अधिक होगा। पारा शिक्षकों के लिए मानदेय बढ़ोतरी में बंदिश लगाना Jharkhand के पारा शिक्षक बर्दाश्त नहीं करेंगे। उन्होंने कहा है कि वित्त विभाग और शिक्षा विभाग ने राज्य की जनता को गुमराह करने और पारा शिक्षकों व संकुल साधन सेवियों को आपस में लड़ाने की साजिश रचने का काम किया है। दुमका में करंट लगने से पश्चिम बंगाल के कंवरिया की मौत। Jharkhand के दुमका नगर श्री अमड़ा रामपुर रिंग रोड पर रानी डिड्डा गांव के पास बुधवार की शाम करंट लगने से पश्चिम बंगाल के कंवरिया की मौत हो गई। मृतक का नाम छोटू घोष 25 वर्षीय है। बता दें वह उत्तर दिनाजपुर के रायगंज थाना क्षेत्र के सुभाषगंज का रहने वाला था। देवघर के बाबा धाम और दुमका के बाबा बासुकीनाथ का दर्शन कर जलाभिषेक करने के बाद कंवरिये तारापीठ जा रहे थे। इसी दौरान मृतक अंधेरे में बिजली के तार की चपेट में आ गया, इससे उसकी मौत हो गई है।
Hemant Soren ने मध्य अफ्रीका में फंसे झारखंड के 27 मजदूरों की वापसी के लिए किया आग्रह। झारखंड के 27 मजदूर मध्य अफ्रीका के कैमरून में फंसे हुए हैं। उन्होंने केंद्र व राज्य सरकार से मदद की गुहार लगाई थी। झारखंड सरकार ने इस मामले में संज्ञान लेते हुए केंद्रीय प्राधिकरण को पत्र लिखा है और मजदूरों की सकुशल वतन वापसी के साथ बकाया भुगतान कराने का भी आग्रह किया है। बता दें, राज्य के बोकारो, गिरिडीह और हजारीबाग के मजदूरों ने वीडियो जारी कर सुरक्षित वापसी कराने का आग्रह किया है। उन्होंने बताया है कि चार महीने से उन्हें मजदूरी नहीं दी जा रही, जिससे खाने पीने का भी संकट हो गया है। वहीं झारखंड की हेमंत सोरेन सरकार ने विदेश मंत्रालय के अधीन विदेश जाने वाले भारतीय कामगारों के हितों की रक्षा के लिए जिम्मेदार प्राधिकरण से मध्य अफ्रीका में फंसे झारखंड के 27 कामगारों की सुरक्षित वापसी का आग्रह किया है। जगन्नाथ रथ यात्रा सैकड़ों भक्तों ने खींची रस्सी। भगवान जगन्नाथ, भाई बलराम व बहन सुभद्रा बुधवार को रथ पर सवार होकर मौसी बाड़ी से अपने धाम यानी जगन्नाथपुर मुख्य मंदिर लौट आए। नौ दिनों तक मौसी बाड़ी में विश्राम के बाद दसवें दिन भगवान जगन्नाथ, बहन सुभद्रा और भाई बलभद्र के साथ रथ पर आरूढ़ होकर मुख्य मंदिर लौट आए। रथ मेले में लोगों ने जमकर खरीदारी की, महिलाओं ने घरेलू सामान खरीदा और बच्चों संग झूला का भी आनंद लिया है। बता दें, बुधवार की दोपहर चार बजे सैकड़ों भक्त भगवान जगन्नाथ समेत सभी विग्रहों को रथ पर आरूढ़ कर रस्सी से खींच मुख्य मंदिर तक लाए। वहीं इस दौरान प्रशासनिक खेमा भी विधि व्यवस्था की मजबूती में तैनात नजर आए। जब भगवान जगन्नाथ अपने रथ पर सवार होकर मुख्य मंदिर की ओर रवाना हो रहे थे तो उस वक्त सिर्फ उनके नाम का जयकारा ही लगाया जा रहा था। बीहड़ जंगल में सुरक्षा बलों की नक्सलियों से मुठभेड़। पश्चिमी सिंहभूम के घोर नक्सल प्रभावित कोल्हान और सरांडा के बीहड़ जंगलों में चल रहे अभियान के दौरान भाकपा माओवादी संगठन के उग्रवादी व सुरक्षा बलों के बीच मुठभेड़ हो गई है। यह मुठभेड़ बुधवार को अहले सुबह लगभग पाँच बजकर पचास मिनट पर छोटा नागपुर थाना अंतर्गत ग्राम दोलाईगढ़ के पास जंगली पहाड़ी क्षेत्र में हुई। इस दौरान दोनों ओर से कई राउंड फायरिंग हुई है। मुठभेड़ के दौरान सुरक्षा बलों को भारी पड़ता देख उग्रवादी जंगल एवं पहाड़ का लाभ उठाते हुए भाग खड़े हुए। नक्सलियों के जाने के बाद क्षेत्र में चलाए गए सर्च अभियान के दौरान घटनास्थल से सुरक्षा बलों ने हथियार, गोला बारूद व अन्य दैनिक उपयोग की सामग्री बरामद की है। मुहर्रम जुलूस में लहराया फिलिस्तीन का झंडा। दुमका के दुधानी में बुधवार को ताजिया जुलूस के दौरान कुछ युवकों ने फिलिस्तीन का झंडा लहरा दिया है। इसका वीडियो वायरल होने के बाद प्रशासन भी सकते में आ गया। हालाँकि पुलिस के आला अधिकारी इस पर कुछ बोलने से बच रहे हैं। सुबह दुधानी में ताजिया का जुलूस निकाला गया। इसमें हर कोई करतब दिखाने में व्यस्त था। तभी कुछ युवक हाथ में फिलिस्तीन का झंडा लहराने लगे।
टावर चौक के पास जमकर झंडा लहराने के बाद भी मन नहीं भरा तो एक बस की छत पर चढ़कर झंडा लहराया। करीब 10 मिनट तक लोग झंडा लहराते रहे। इसी बीच एक युवक ने फिलिस्तीनी का झंडा लहराते हुए कुछ युवकों की तस्वीर को फेसबुक पर वायरल कर दिया। बाद में जब इसकी चर्चा होने लगी तो उस फेसबुक अकाउंट को बंद भी कर दिया गया। 16 दिनों तक चलेगा बैक टू स्कूल अभियान। स्कूलों से अनामांकित एवं ड्रॉप आउट बच्चों को स्कूल वापस लाने तथा शत प्रतिशत नामांकन सुनिश्चित करने के लिए 16 दिनों तक स्कूल 2024 बैक टू स्कूल अभियान चलेगा। इस अभियान को सफल बनाने के लिए मंगलवार को Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद कार्यालय में राज्य स्तरीय उन्मुखीकरण कार्यशाला का आयोजन किया गया। इस कार्यशाला में सभी जिलों के जिला शिक्षा पदाधिकारी, जिला शिक्षा अधीक्षक आदि शामिल हुए। इसी के साथ इस अभियान की शुरुआत हुई है। वहीं कार्यशाला को संबोधित करते हुए राज्य परियोजना निदेशक आदित्य रंजन ने कहा है कि इस अभियान के तहत विभिन्न तिथियों में निर्धारित कार्यक्रमों का आयोजन समय पर हो। कहा है कि इस अभियान की निगरानी गूगल लिंक के माध्यम से होगी तथा इसमें लापरवाही बरतने या ढिलाई बरतने वाले स्कूलों के शिक्षकों के विरुद्ध कड़ी कार्रवाई होगी। धन्यवाद।